Hey everyone, welcome back to my channel the kitchen roaster. आज हम लेके आए हैं आपके लिए macaroni की रेसिपी, जिसमें हम बहुत सारी वेजिटेबल्स का यूज़ करेंगे और उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आएगी। तो चलिए फिर इसे बनाना शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। macaroni को बॉईल करने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन में एक लीटर के करीब पानी ले लेंगे और हम हाफ टेबल स्पून नमक ऐड कर देंगे। देखिए तो हमारा पानी बॉईल हो गया है। इसमें हम एक बोल macaroni ऐड करेंगे। अब हम एक टेबल स्पून ऑयल ऐड कर देंगे। macaroni को करीब एक से दो बार आप चला ज़रूर दें, जिससे कि वो नीचे बेस में चिपके ना। देखिए पाँच से सात मिनट के बाद हमारी macaroni पककर तैयार है। चलिए तो अब हम macaroni को छान कर निकाल लेते हैं। अब हम एक कढ़ाई ले रहे हैं, उसमें हम तीन टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे। देखिए तो ऑयल हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे फाइनली चॉप्ड अदरक और लहसुन और ये दो हरे मिर्च। हमें इन्हें केवल बीस से तीस सेकंड भूनना है। अब फाइनली चॉप्ड प्याज ऐड करेंगे। अब एक ग्रेट किया हुआ टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर को करीब हमें एक से दो मिनट अच्छे से पका लेना है। टमाटर को पकाने के बाद हम दो टेबलस्पून अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे। इस पेस्ट को हम थोड़ी देर पका लेंगे, जिससे कि इसमें अदरक और लहसुन का जो कच्चापन है वो निकल जाए। अब हम फाइनली चॉप्ड गाजर और शिमला मिर्च ऐड करेंगे। गाजर और शिमला मिर्च को थोड़ी देर पका लेंगे। लास्ट में हम रफली चॉप्ड पत्ता गोभी ऐड करेंगे। चलिए तो अब हम बॉइल्ड macaroni ऐड कर देते हैं। अब हम बचे हुए इंग्रेडिएंट्स भी ऐड कर देंगे। एक टेबल स्पून हम सोया सॉस ऐड कर देंगे। Half tablespoon vinegar, half teaspoon काली मिर्च ऐड करेंगे। नमक आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब हम लास्ट में half tablespoon Maggi masala add करेंगे। चलिए तो सभी को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। macaroni को हमें चलाते रहना है, जिससे कि वो नीचे चिपके ना। देखिए तो हमारी macaroni पककर बिल्कुल तैयार है। चलिए तो इसे अब हम निकाल लेते हैं। आपको हमारी ये macaroni की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। ऐसी ही टेस्टी और इजी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे हमारे चैनल से जुड़ी हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thanks for watching.